टीवी सीरियल Anupamaa Ki Kahani में अब वो ट्विस्ट आने वाला है जिसकी कल्पना दर्शकों ने शायद कभी नहीं की थी। अनुज कपाड़िया और वनराज शाह एक साथ होने वाले हैं। शातिर वनराज शाह बड़ी होशियारी से मौका देखकर अनुज कपाड़िया को अपनी तरफ कर लेगा और इसमें पाखी और तोशु उसका पूरा साथ देंगे। अनुज कपाड़िया की मानसिक हालत अब पहले से थोड़ी बेहतर हो चुकी है। वो सभी को पहचानने लगा है और अब वह खुलकर अनुपमा को अपनी बेटी की मौत का दोषी ठहराएगा। वह कहेगा कि आद्या की मौत की जिम्मेदार अनुपमा है। रूपाली गांगुली और Gaurav Khanna starrer TV serial Anupamaa का लेटेस्ट एपिसोड जारी कर दिया गया है, जिसकी आखिर में अपकमिंग एपिसोड का स्पॉइलर भी दिखाया गया है। नए प्रोमो वीडियो में दिखाया गया है कि जो वनराज शाह अनुज कपाड़िया की जान लेने पर उतारू रहता था, वही उसे सड़क से उठाकर गले लगा लेगा। वनराज शाह को जब पता चलेगा कि अनुज की बेटी आद्या मर चुकी है और वह उसकी मौत का जिम्मेदार अनुपमा को मानता है, तो वह उसे सांत्वना देगा। वनराज शाह हिम्मत देते हुए अनुज कपाड़िया से कहेगा कि मुझे माफ कर दो। अनुपमा यह देखकर सदमे में रह जाएगी और अनुज को हौसला देते हुए कहेगी कि आद्या आएगी। इस पर अनुज चिल्लाकर कहेगा, नहीं आएगी वो, क्योंकि वो मर चुकी है। उसके जाने की सबसे बड़ी वजह जानती हो क्या है? उसके जाने की सबसे बड़ी वजह तुम हो। मेरी बेटी मुझे छोड़कर चली गई। यही मौका देखकर वनराज शाह अनुज के जहन में और जहर घोलने का काम करेगा। वनराज शाह अनुज कपाड़िया से कहेगा, यह अनुपमा जोशी किसी का भला नहीं कर सकती। तभी अपने पिता का साथ देते हुए तोशु कहेगा, औलाद तो औलाद, इन्होंने अपने पतियों को भी बर्बाद कर दिया। पाखी भी इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कहेगी, अरे यह अपनी सगे बच्चे की मां नहीं हो सकी तो किसी एडॉप्टेड बच्चे की सगी कैसे हो सकती है। वनराज भी तंज कसते हुए अनुपमा से कहेगा कि अपना नाम बदल लो, क्योंकि तुम माँ कहलाने के, माँ बनने के लायक हो ही नहीं। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।